बिहार के chamaparan का हंडी स्टाइल मटन करी बहुत ही फेमस है, तो मैंने सोचा ये आज आपको बताऊं। बहुत ही इजी तरीके से बताऊंगी कि कैसे बिहार के लोग मटन को बनाते हैं और वो भी chamaparan स्टाइल में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया है यहाँ पर खड़ा मसाला, धनिया, गोल मिर्च, जीरा, देगी मिर्च, लाल मिर्च, जायफल, जावित्री, इलायची, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, तेज़पत्ता, दालचीनी, ये सब मैंने खड़े इला-, खड़े मसाले जो हैं वो ले लिया है। ठीक है, ये मसाले को सब मुझे पीसना नहीं है, थोड़ा सा मैं फ्राई करने के लिए डालूंगी और थोड़ा आधा का मैं क्या करूँगी, आ, मसाला पीसूँगी। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हंडी स्टाइल मटन है तो जाहिर है हमें हंडी तो लेना ही होगा। तो यहाँ पर मैंने ले लिया हंडी और इसमें मैं डालूँगी सरसों तेल। मैं एक किलो मटन बना रही हूँ तो इसमें मैंने नियर अबाउट एक पाव तक सरसों तेल लिया है। इसमें मैं डाल दे रही हूँ खड़े मसाले। अब डालूँगी प्याज। प्याज को मैंने बारीक काट लिया, बहुत पतला काटा है। ये देख लीजिए, मैंने बहुत ही पतला काटा है। उसको धोकर डाल दिया है तेल में। अब क्या करना है, मैंने लिया है अदरक, लहसुन, प्याज, इसका एक पेस्ट बना लेंगे मिक्सर में। और तब तक हमारा जो प्याज है वो भुन रहा है हंडी में। इसे धीम, इसे मीडियम फ्लेम में भून लेना है, अच्छी तरीके से लाल कर लेना है। अब हमारा पेस्ट जो है अदरक, लहसुन, प्याज का वो बनकर रेडी हो गया है। उसी जार में हम क्या करेंगे, जो खड़े मसाले बचाए थे उसका भी एक पेस्ट बना लेते हैं। ये देखिए, पानी डालकर मैंने एक पेस्ट बना लिया है। तो यहाँ मेरा अदरक, लहसुन, प्याज का पेस्ट और गरम मसाले का पेस्ट रेडी हो गया है। अब क्या करूँगी, ये देखिए हमारा प्याज जो है ऑलमोस्ट डन हो चुका है। अभी मैं मटन ले ले रही हूँ। ये मैंने एक किलो मटन लिया है। बहुत ही अच्छा, देखने से ही लग रहा है ना, बहुत अच्छा मटन है ये। और उसको अच्छी तरीके से धो लेना है पानी के द्वारा। ये देखिए मैंने अच्छी तरीके से धो लिया है। अच्छी तरीके से चेक भी कर लीजिएगा, कुछ है तो नहीं इसमें। तो फिर मैंने क्या किया है, अच्छी तरीके से सब कुछ चेक कर लिया है, क्योंकि छोटे-छोटे बाल भी रहते हैं, तो सब देखकर मैं क्या की हूँ, धोकर अब क्या करूँगी, हंडी में डाल दूँगी। ये देखिए मैंने डाल दिया है। डालकर अच्छी तरीके से चला लेना है, मिला लेना है पूरी तरीके से। अब उस तेल में मटन को अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है। स्वाद अनुसार नमक दे दीजिए ताकि मटन जो है हमारा थोड़ा सा गल जाए। आंच को आप मीडियम फ्लेम में ही रखिएगा और अच्छी तरीके से पकड़ पकड़ के इसको चला लीजिएगा ताकि हमारा जो मटन है वो अच्छी तरीके से भून जाए। मटन हमें प्याज वाले पेस्ट में ही अभी भूनना है। ये देखिए जब तक हमारा मटन फ्राई नहीं हो जाता है, तब तक हमें भूनते रहना है। अभी हमारा जो मटन है थोड़ा थोड़ा सा तेल छोड़ रहा है। जब तेल छोड़ देंगे तो हम यहाँ पर प्याज, अदरक, लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। मैंने डाल दिया है। अब जो मैंने गरम मसाला का पेस्ट बनाया था ना, उसको भी हम डाल देंगे। यहाँ पर मैंने अभी ज़रा भी पानी मिक्स नहीं किया है। अभी सूखा सूखा ही हमें फ्राई करना है। ये देखिए, अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। सब मसाला अच्छी तरीके से मैंने दे दिया है। अभी तक मैंने पानी नहीं डाला है तो उसको मैं बिना पानी की सहायता से उसको अच्छी तरीके से भून लूँगी। अभी दूसरी तरफ़ मैंने हल्दी, लाल मिर्च और ये एवरेस्ट का मटन मसाला है, इसका पानी डालकर एक पेस्ट बना लूँगी ताकि तब तक मसाला जो है ये हमारा फूल जाए। अभी हमारा मटन जो है वो भुन के रेडी होने वाला है। अच्छी तरीके से वो तेल जब छोड़ देंगे तब फिर मैंने जो हल्दी का जो पेस्ट डाला है वो डाल दूँगी। अभी मेरा हल्दी का पेस्ट भी फूल गया था तो तब तक अभी ये डाल दूँगी और उसको डालने के बाद अच्छी तरीके से चलाकर और इसको ढक्कन बंद कर दीजिएगा। मीडियम फ्लेम में आपको 45 मिनट्स तक रखना है। 45 मिनट्स के बाद आप ओपन करके देखेंगे तो देखिए हमारा मटन कितना सुंदर बनकर रेडी हो गया है। धीमा आंच में आपको भुनना है। देखकर ही कितना सुंदर लग रहा है ना, और ये बहुत अच्छी तरीके से गल गया है। मटन आप जितना धीमा आंच में और जितना देर तक बनाओगे उतना ही आपका टेस्टी होगा। जल्दी जल्दी बनाने से नहीं, टेस्टी नहीं होगा। अच्छा तो बनेगा पर उतना टेस्ट नहीं आएगा जो धीमा आंच में बनता है। अभी मैं सर्व करूँगी बासमती राइस के साथ। ये देखिए, इसका ग्रेवी भी बहुत अच्छा हुआ था क्योंकि मैंने ग्रेवी को बहुत अच्छी तरीके से फ्राई किया था और बिना पानी मैंने इसे फ्राई किया। ये देखिए कितना सुंदर हो गया ना, कितना सुंदर लग रहा है। वीडियो अगर अच्छी लगे ना, लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि कैसा बना। आप लोग भी इस तरह से बिहार का जो chamaparan स्टाइल मटन है बनाकर मुझे बताइए कि आपका कैसे बना, स्पेशली हंडी वाला मटन। और आ, मिलते हैं फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में। तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.